दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने Instagram account को हमेशा हमेशा के लिए डिलीट कैसे कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप भी अपने Instagram account को हमेशा के लिए डिलीट करना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप कंप्लीट ध्यान से देखिएगा। दोस्तों, पहले Instagram account delete करने का फीचर्स अलग था, लेकिन अब इसका फीचर चेंज हो चुका है। तो मैं आपको इस वीडियो में बिल्कुल लेटेस्ट प्रोसेस में दिखाने वाला हूं कि कैसे आप अपने Instagram account को permanently delete कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इस वीडियो में। इससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को कर दीजिए लाइक और चैनल पर नए हैं चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, Instagram account को हमेशा के लिए डिलीट करने के लिए तो सबसे पहले आप अपने प्रोफाइल सेक्शन में आएंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको थ्री लाइन का ऑप्शन दिख रहा है, ऊपर थ्री लाइन ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप थ्री लाइन ऑप्शन पे क्लिक करते हैं आपको फर्स्ट नंबर पे ही एक ऑप्शन मिलेगा सेटिंग एंड प्राइवेसी का, आप इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही दोस्तों आप सेटिंग एंड प्राइवेसी ऑप्शन पे क्लिक करते हैं आपके सामने एक नया पेज आएगा। तो नीचे आपको स्क्रॉल डाउन करना है, नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा हेल्प का। आप सिंपली हेल्प वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे आप हेल्प वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे फिर से आपके सामने एक नया पेज आएगा। अब आपको यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन दिखेगा, आपको सिंपली हेल्प सेंटर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप हेल्प सेंटर वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे फिर से आपके सामने एक नया पेज आएगा। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आपके सामने बहुत सारा ऑप्शन शो हो जाएगा। तो आपको इनमें से किसी भी ऑप्शन पे क्लिक नहीं करना है, सिंपली आपको थ्री लाइन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप थ्री लाइन ऑप्शन पे क्लिक करेंगे फिर से आपके सामने एक नया पेज आएगा। तो आपको यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो सिंपली आप यहाँ पे मैनेज योर अकाउंट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे आप मैनेज योर अकाउंट ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं फिर से आपके सामने नया पेज आएगा। यहाँ पे आपको बहुत सारा ऑप्शन मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा डिलीट योर अकाउंट का। तो सिंपल आप डिलीट योर अकाउंट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। दोस्तों मैं यहाँ पे आपको पहले ही क्लियर कर देना चाहता हूँ, इंस्टाग्राम में दो टाइप का अकाउंट डिलीट होता है, एक permanently और एक टेम्पररी। अगर आप टेम्पररी डिलीट करते हैं तो आप फिर से अपने अकाउंट को एक्सेस कर सकते हैं, और अगर आप permanently delete कर देंगे तो आप फिर से दोबारा अपने Instagram account को एक्सेस नहीं कर पाएंगे। तो सिंपल आप डिलीट योर अकाउंट ऑप्शन पे क्लिक करें। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं आपके सामने हेल्प सेंटर का एक नया पेज आएगा। यहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन दिया गया है कि अगर आप टेम्पोररी डीएक्टिव अपने Instagram account को करना चाहते हैं तो कैसे आप कर सकते हैं। यहाँ पे इसके बारे में इन्फॉर्मेशन दिया गया है, इसको आप रीड कर सकते हैं। अगर आप हमेशा के लिए Instagram account को डिलीट करना चाहते हैं तो कैसे डिलीट कर सकते हैं उसका भी यहाँ पे इन्फॉर्मेशन दिया गया है। तो सिंपली अगर आपको permanently delete करना है अपने Instagram account को तो सिंपल आपको यहाँ पे डिलीट योर अकाउंट का सेक्शन दिख रहा है, यहाँ पे आप डिलीट योर अकाउंट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे।
जैसे ही आप डिलीट योर अकाउंट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं आपको यहाँ पे कंप्लीट इसका जो गाइडलाइन रीड कर सकते हैं। देन अब आपको अपने Instagram account को हमेशा के लिए permanently delete करने के लिए यहाँ पर आपको एंड्रॉयड ऐप हेल्प का ऑप्शन दिख रहा है, इस ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। अब जैसे इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके सामने बहुत सारा ऑप्शन आएगा। तो सिंपली नीचे आपको एक ऑप्शन दिख रहा है मोबाइल ब्राउज़र हेल्प, तो इस ऑप्शन को आप सिलेक्ट करेंगे। अब जैसे आप मोबाइल ब्राउज़र हेल्प ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं, अब जैसे दोस्तों आप मोबाइल ब्राउज़र हेल्प को सिलेक्ट करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे अगर आप permanently delete करना चाहते हैं अपने Instagram account को तो यहाँ पे बताया गया to request the permanent deletion of your account from your mobile browser. तो इसके लिए आप डिलीट योर अकाउंट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे आप डिलीट योर अकाउंट ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, अब दोस्तों आपको यहाँ पे रीजन सेलेक्ट करना होगा कि आप किस लिए अपने Instagram account को डिलीट करना चाहते हैं। तो इसके लिए आप यहाँ पे कोई भी एक रीजन सेलेक्ट करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारा आपके सामने रीज़न आ जाएगा। तो आप कोई भी एक रीज़न सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि हम यहाँ पे रीज़न सेलेक्ट कर लेते हैं क्रिएटेड ए सेकंड अकाउंट, यानी मैं दूसरा Instagram account बनाना चाहता हूँ, इसलिए मैं अपने इस Instagram account को हमेशा के लिए डिलीट करना चाहता हूँ। तो हम यहाँ पे create a second account option को चूज़ कर लेते हैं। अब जैसे ही दोस्तों आप रीजन सेलेक्ट कर लेंगे, अब आप जो अपना Instagram account को पासवर्ड रखे हैं वो पासवर्ड आप यहाँ पे डालेंगे, री इंटर योर पासवर्ड। अगर आप पासवर्ड भूल चुके हैं तो आपको यहाँ पे फॉरगेट पासवर्ड का ऑप्शन मिलेगा, पासवर्ड को फॉरगेट कर सकते हैं, फिर से पासवर्ड रीजनरेट कर सकते हैं। अब इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन दी गई है, if you continue your profile and account details will be deleted on August 40 2023। तो दोस्तों जैसा कि आज है 15 जुलाई 2023 और आज हम अपने Instagram account को permanently delete करने के लिए रिक्वेस्ट दे रहे हैं। तो इस बीच अगर हम वन मंथ के अंदर कभी भी अपने Instagram account को फिर से दोबारा लॉगिन करते हैं, एक्सेस करते हैं, तो मेरा अकाउंट यहाँ पे डिलीट नहीं होगा। तो जैसे ही दोस्तों आप अपने Instagram account को permanently delete करने के लिए रिक्वेस्ट डालेंगे तो आपको एक मंथ तक फिर से अपने Instagram account को लॉगिन नहीं करना है जिस अकाउंट के लिए आप डिलीशन का रिक्वेस्ट दिए हैं। तो इस बात को आप ध्यान रखेंगे। तो सिंपल आप यहाँ पे अपना पासवर्ड डालें। चलिए हम पासवर्ड इंटर करते हैं। अब दोस्तों पासवर्ड इंटर कर देने के बाद आपको यहाँ पे डिलीट का ऑप्शन मिल रहा है और आपका जो इंस्टाग्राम का यूजर नेम है वो भी देखने को मिलेगा। तो सिंपली आप डिलीट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको एक पॉपअप मैसेज मिलेगा जिसमें लिखा गया है are you sure you want to delete your account. क्या आप अपने Instagram account को हमेशा के लिए डिलीट करना चाहते हैं? तो इसके लिए आप ओके करेंगे। तो चलिए हम ओके कर देते हैं। अब यहाँ पे आप कुछ सेकंड वेट करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरा Instagram account permanently डिलीशन का रिक्वेस्ट सबमिट हो चुका है। तो दोस्तों वन मंथ के अंदर आपका अकाउंट हमेशा के लिए डिलीट हो जाएगा और आप अपने Instagram account को फिर से दोबारा एक्सेस नहीं कर पाएंगे। तो मैंने आपको इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस दिखा दी है कि कैसे आप अपने Instagram account को permanently delete कर सकते हैं। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपके मन में कोई भी कंफ्यूजन, कोई भी सवाल है वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए और वीडियो को आगे शेयर जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, जय हिंद।